नमस्कार दोस्तों, मैं चंदन चौबे आप सबका कानपा एजुकेशन में स्वागत करता हूं। रिसेंटली एक काफ़ी एम्बेरेसिंग डेवलपमेंट हुई है रशिया के लिए। यूक्रेन ने रशिया को चौंका दिया है। अपने इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा रिसेंटली क्या हुआ है जिस कारण रशिया काफ़ी परेशान होने वाला है। क्या ये डेवलपमेंट न्यूक्लियर वॉर के लिए सफिशियंट है? यूएसए किस तरीके से रशिया को अब पुश कर रहा है? रिसेंटली रशिया पर किस तरीके के किस तरीके के आरोप लगे हैं और इसका क्या सिग्निफिकेंस है? दोस्तों, रिसेंटली व्लादिमीर पुतिन ने जो चार यूक्रेनियन सिटीज़ को कैप्चर किया था उसे रशिया का पार्ट बना दिया और ये चार सिटीज़ हैं लुहांस्क, डोनेस्क, जैप्रोजिया एंड खेरसोन। अब रशिया को ऐसा किए हुए 24 घंटे भी नहीं हुए थे कि यूक्रेनियन फोर्सेस ने अब फिर से लाइमन सिटी को दोबारा से अपने कंट्रोल में ले लिया है। और ये लाइमन सिटी दोस्तों दोनेस्क रीजन का ही पार्ट था। अब यूक्रेन की रशिया के खिलाफ ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। कई एक्सपर्ट्स इसे यूक्रेन का बिगेस्ट बैटलफील्ड गेन बता रहे हैं और इसका कारण ये है कि लाइमन सिटी को Russia logistics and transport hub के रूप में इस्तेमाल करता था। इससे रशियन सोल्जर्स के लिए पूरी सप्लाई चेन बिगड़ सकती है और ये कोई अफवाह नहीं है क्योंकि इसे खुद रशिया ने कंफर्म किया है और यहाँ आप इसे देख सकते हैं। और ये व्लादिमीर पुतिन के लिए एक बहुत बड़ी एम्बेरसमेंट है क्योंकि इससे व्लादिमीर पुतिन को अपने देश में और ज़्यादा आलोचना झेलनी पड़ेगी, जो व्लादिमीर पुतिन के लिए एक बहुत बड़ा हेडक है। और अब यूक्रेन से ऐसा जवाब मिलने के बाद पुतिन काफ़ी गुस्सा होंगे और इससे न्यूक्लियर वॉर का खतरा और बढ़ गया है। पुतिन के एक नज़दीकी लीडर हैं रमजान कैडिरोव, उन्होंने रशियन आर्मी को क्रिटिसाइज किया है और यहाँ पर इसके साथ ही उन्होंने पुतिन को ये एडवाइस भी कर दिया है कि जो लो ईड के न्यूक्लियर वेपन्स होते हैं उनका यूक्रेन वॉर में इस्तेमाल करने का समय आ चुका है। अब यहाँ पर ये डिसीजन पुतिन को लेना है क्योंकि यूएसए ने भी कह दिया है कि न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल अगर यूक्रेन के खिलाफ होता है तो ऐसा होना नहीं चाहिए और अगर ऐसा होता है तो इससे नाटो पर अटैक माना जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि नाटो जो है आर्टिकल 5 एक्टिवेट कर देगा और इसमें यूएसए नाटो के साथ कूद पड़ेगा रशिया के खिलाफ वॉर करने के लिए। फिलहाल ये चेतावनी है या रियलिटी, इसे तो वक्त ही बताएगा। अब देखते हैं आगे क्या होना है। बट एक मेजर डेवलपमेंट और हुई है, रशिया को अक्यूज किया गया है यूक्रेन न्यूक्लियर प्लांट के हेड की किडनैपिंग के लिए।
और रशिया ने अब तक इस पर कोई कमेंट तो नहीं किया, लेकिन जो किडनैप्ड हैं उनका नाम है आइहोर मरसोव। यहाँ आप इनकी फोटो देख सकते हैं। रशिया पर इस तरीके के आरोप ऑलरेडी लगाए जा चुके हैं यूक्रेन के द्वारा पहले भी, और आप यहाँ पर देख सकते हैं यूक्रेन ने एक बार और आरोप लगाया था रशिया पर कि यूक्रेन के दो न्यूक्लियर साइंटिस्ट को रशिया ने मार दिया है। लेकिन इन सब चीज़ों से होगा क्या, आखिर रशिया पर किस तरीके से इससे प्रेशर डाला जा सकता है? तो दोस्तों इसके लिए एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है और यहाँ पर इस कन्वेंशन के अंडर में यूक्रेन जो है रशिया के खिलाफ एक्शन चाहता है, बट इससे ज़्यादा कुछ होगा नहीं, लेकिन फिर भी ये एक प्रेशर टैक्टिक्स है जो यूक्रेन रशिया के खिलाफ यूज़ करना चाहता है।